T L W versus S C W, Thailand women's versus Scotland women's, Asian women's tri series जो है स्टार्ट हो रही है। यहाँ पर थाईलैंड वुमेन्स, स्कॉटलैंड वुमेन्स और Nederland वुमेन्स, ये तीन टीमें जो है यहाँ पर मैच खेलने वाली है। टोटल लगभग जो है आपको छः मैचेस यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे थाईलैंड वुमेन्स और स्कॉटलैंड वुमेन्स और Nederland वुमेन्स के बीच में। फर्स्ट जो मैच है, first Asian women's tri series का फर्स्ट मैच होने, होने वाला है थाईलैंड वुमेन्स और स्कॉटलैंड वुमेन्स के बीच में। फुल स्टैट्स और इन्फॉर्मेशन लेकर आए हैं, प्लेयर के बारे में आपको अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन देंगे, पिच रिपोर्ट की डीपली एनालिसिस करेंगे, हेड टू हेड के जो है आपको एनालिसिस करके देने वाले हैं, प्लेइंग इलेवन बताएंगे, प्लेयर के स्टैट्स भाई भर भर के हैं, तो वीडियो को पूरा देखना, आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी। सबसे पहले आपको बता दें इलेवन चैलेंजर एप्लीकेशन के बारे में। तो गाइस काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन की लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो आपको गिवअवे वगैरह भी देखने के लिए मिलता है। कॉन्टेस्ट अगर आप देखोगे ना तो काफ़ी अच्छे अच्छे कॉन्टेस्ट है, जिसमें जो है बोनस भी आपका काफ़ी अच्छा यूज होता है। रॉयल ब्रो रेफर कोड डाल लेना, जिससे आपको जो है यहाँ पर तीन सौ रुपीज़ साइन अप बोनस भी जो है मिलने वाला है। गाइज अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो कॉन्टेस्ट काफ़ी लो एंट्री फीस आपसे ली जाती है। एप्लीकेशन काफ़ी कमाल की है, मेरी फेवरेट एप्लीकेशन है। यहाँ पर मैं लगभग दो ढाई साल से खेल रहा हूँ और कंटिन्यू यहाँ पर मैं खेलता हूँ। एप्लीकेशन आपको काफ़ी कमाल की लगेगी, इस एप्लीकेशन को जरूर से डाउनलोड करिए। यहाँ पर इंस्टेंट आपको विड्रॉ भी मिलता है। कोई भी सपोर्ट की अगर जरूरत हो तो आप जो है कमेंट करके मुझे जो है बता भी सकते हो। पाँच रुपये में पंद्रह सौ जो है यहाँ पर हज़ार गुना यहाँ पर जो है ज़्यादा आप प्रॉफिट कर सकते हो, क्योंकि छोटी छोटी जो ग्रैंड लीग्स आती हैं ना पाँच रुपये वाली या फिर जो है उससे थोड़ी सी बड़ी, तो वहाँ पर आप काफ़ी अच्छा जो है बेनिफिट भी यहाँ पे निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन गाइज आपको बहुत ही कम देखने के लिए मिलता है। तो इलेवन चैलेंजर एप्लीकेशन को यार जरूर से अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना और रेफर कोड जो है रॉयल ब्रो इसका डाल देना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने इसकी लिंक डाल रखी है, वहाँ से जो है आप इसको चेकआउट कर लेना। कमेंट में भी जो है पिन कर दिया है, तो कमेंट से भी जो है आप इसकी लिंक जो है चेक कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम का चैनल। तो देखो यार टेलीग्राम पर आपको जो है टॉस की information, playing eleven, dream eleven team सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो Telegram Channel की भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाली है, वहां से आप जो है टेलीग्राम का चैनल भी जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब डायरेक्टली बात करते हैं जो है मैच के बारे में। तो थाईलैंड वुमेन्स और जो है Scotland women's first T twenty match है, पाँच बज के तीस मिनट पे शाम को ये मैच स्टार्ट होगा 10 July को। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। पाँच बजे जो है इनका टॉस होगा। लाइनअप थोड़ी सी जो है यहाँ पर लेट देखने के लिए मिलेगी, तो प्लेइंग इलेवन जो है ध्यान से सुनना। Sportpark Maarschalkerweerd जो है यहाँ पर ये मैच होने वाला है Utrecht में, Nederland में। Nederland में जो है ये होस्ट किया जा रहा है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो फास्ट बॉलर को जो है एडवांटेज रहता है। यहाँ पर बैटिंग भी ठीक ठाक देखने के लिए मिलती है, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। वैसे ज़्यादा जो है स्कोर नहीं है, 125 के आसपास ही एवरेज स्कोर है। इस Venue पे अगर आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ जो है पाँच टी ट्वेंटी गेम हुए हैं। दो बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, तीन बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर 93 के आसपास है, हाईएस्ट स्कोर 122 रन है, लोएस्ट स्कोर 68 है। लेकिन ये दोनों ही टीम काफ़ी अच्छी है, तो यहाँ पर मुझे 130 140 के आसपास जो है स्कोर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें, 150 रन से नीचे का स्कोर जो है हर बार बना है। 2019 में यहाँ पर जो है लास्ट मैच खेला गया था, तो देख सकते हो ऑलमोस्ट लगभग जो है पाँच साल पहले जो है यहाँ पर मैचेस खेले गए हैं। लो स्कोरिंग जो है मैच रहे हैं।
बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच नहीं रहे हैं। विकेट्स की बात करें तो देख सकते हो 12 विकेट इस मैच में गिरी है, 9 विकेट यहाँ पर, 19 विकेट यहाँ पर, 17 विकेट और यहाँ पर 10 विकेट। विकेट्स गिरती हैं मेरे भाई, ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। लास्ट फाइव मैच जो वेन्यू पर खेले गए हैं उसकी डिटेल्स हमने यहाँ पर ब्रीफ स्कोर कार्ड शेयर किया है। अब यहाँ पर देखते हैं दोनों ही टीम में से स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, थाईलैंड वुमेन स्ट्रॉन्ग है या फिर स्कॉटलैंड वुमेन्स। तो देखो यार थाईलैंड वुमेन और स्कॉटलैंड वुमेन्स के बीच में ना टोटल जो है चार टी ट्वेंटी गेम्स अभी तक हुए हैं, जिसमें आप यहाँ पर क्लियर कट जो है देख सकते हो स्कॉटलैंड वुमेन्स की जो टीम है इन्होंने अगर आप देखोगे तो भाई जो है लास्ट के तीन मैचेस जो है विन निकाले हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर आप बोल सकते हो कि स्कॉटलैंड की टीम जो है थोड़ी सी अच्छी और स्ट्रॉन्ग साइड जो है मुझे दिखाई दे रही है। वैसे अगर आप आज जो है आईसीसी रैंकिंग में देखोगे ना तो यहाँ पर थाईलैंड वुमेन्स की जो टीम है ना अभी नंबर जो है ग्यारह पे है और स्कॉटलैंड की जो टीम है वो नंबर चौदह पे है और सत्रह या अट्ठारह नंबर पर जो है Nederland की टीम है। तो यहाँ पर जो क्लियर कट एडवांटेज जा रहा है ना वो थाईलैंड वुमेन्स को जा रहा है, क्योंकि इन्होंने रिसेंट में जो मैचेस खेले हैं ना वो काफ़ी अच्छे खेले हैं और जो है विन निकाला है, टीम जो है थोड़ी सी अच्छी हो गई है। लेकिन उसके पहले के अगर आप मैचेस देखोगे तो 2019 में इन दोनों ही टीम के बीच में जो है 2018 2015 में हेड टू हेड के मैचेस हुए हैं, जहां पर आप देख सकते हो कि स्कॉटलैंड की टीम ने जो है अच्छा विन निकाला हुआ है। तो ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा कि भाई स्कॉटलैंड और थाईलैंड वुमेन्स के बीच में जब मैचेस होते हैं स्कॉटलैंड वुमेन्स का पलड़ा थोड़ा सा जो है आपको रिकॉर्ड्स के मामले में भारी दिखाई देगा। दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म देखते हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि थाईलैंड वुमेन्स रिसेंट में काफ़ी अच्छा खेल रही है, नंबर ग्यारह पर जो है ये टीम है आईसीसी रैंकिंग में वुमेन्स की टी ट्वेंटी में। चार मैचेस जो है back to back Thailand women's win करके आ रही है। रिसेंटली जो चार मैचेस खेले हैं उसका ब्रीफ स्कोर कार्ड हमने आपके साथ में शेयर किया है। रन जो है ये टीम स्कोर करती है, विकेट्स कम खर्च करती है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो स्कॉटलैंड वुमेन्स के ज़्यादा बॉलर्स पर फोकस करने की जरूरत नहीं है। स्कॉटलैंड वुमेन्स का अगर आप देखोगे ना तो ये टीम जो है यहाँ पे रन तो करती है लेकिन जो है विकेट्स भी अपने खर्च करती है। लास्ट के मैचेस इनके जो है आप पांच मैचेस देखोगे तो जिसमें जो है सिर्फ दो मैच विन किया है, तीन मैच जो है लॉस किया है। और गाइज इतनी डिटेल में आपको जो है इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ, डेफिनेटली आपको भी वीडियो को लाइक करके ज़रूर से सपोर्ट करना चाहिए। प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दूं कि नाम प्रोनाउंस करने में गाइज अगर कोई मिस्टेक हो तो उसको इग्नोर करना, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो है मैं इन लोगों के जो है नाम यहाँ पे प्रोनाउंस कर रहा हूँ, यानी कि इनको कवर कर रहा हूँ, लेकिन इन प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने काफ़ी अच्छे से चेक किए हैं। थाईलैंड वुमेन्स की जो है सबसे पहले प्लेइंग इलेवन देखते हैं। यहाँ पर जो है एस टिपोच के साथ में जो है एन चंतम आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद जो है नाना पट है, फिर यहाँ पर जो है नोरुमोल है, नोरुमोल चवई। उसके बाद यहाँ पे पी माया है। पी माया जो है बैटिंग ऑर्डर इनका कंफर्म नहीं है कि क्या बैटिंग ऑर्डर में रहेंगी, लेकिन ये जो है बॉलिंग आपको बता दें कि सिर्फ एक से दो ओवर करेंगी, इससे ज़्यादा जो है ओवर इनको नहीं मिलने चाहिए। उसके बाद बूटा चाम है, ये भी जो है जनरली दो तीन ओवर करती हैं और थोड़ी बहुत बैट कर लेती हैं। सी सुतिरंग की बात करें, ठीक ठाक ऑलराउंडर है। उसके बाद जो है आर कोनंग, कोई कुछ खास ऑप्शन नहीं है, इनको इग्नोर ही करना। उसके बाद जो है टी पुटवोंग है, ये ठीक ठाक प्लेयर है, बॉलिंग इनको जो है पूरे चार ओवर मिल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पे कॉम चौपऊ है, तो इनको जो है आप special as a bowler as a जो है Captain vice captain grand league की टीम में कर लेना। उसके बाद जो है नातिया हैं तो ये भी जो है ठीक ठाक हैं, लगभग जो है तीन से चार ओवर ये भी आपको डालती हुई दिख जाएंगी। प्लेयर रोल साइड में हमने लिखे हुए हैं, तो आप प्लेयर रोल भी जो है इनके जो है पढ़ सकते हो। जब हम ड्रीम इलेवन की टीम बनाएंगे ना तो उसमें आपको जो है सभी प्लेयर्स के बारे में काफ़ी अच्छे से बताएंगे। स्कॉटलैंड वुमेन्स की प्लेइंग की बात करें तो यहाँ पर अलीशा लिस्टर के साथ में कैथरीन ब्राइस आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे सारा ब्राइस है, उसके बाद जो है प्रियांक चटर्जी हैं, फिर यहाँ पे लोरन जैक है, फिर उसके बाद कैथरीन फ्रेजर है, मेगन मैकोल है, उसके बाद समांता हैगो है, फिर यहाँ पे हैना है, उसके बाद जो है यहाँ पे रिचल स्लेटर है और यहाँ पे ए मकसूद है। तो ये स्कॉटलैंड वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। अगर दोनों ही टीम में से फेवरेट टीम मेरी पूछोगे ना तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर बोलूँगा कि स्कॉटलैंड की टीम मेरी जो है यहाँ पर फेवरेट टीम रहने वाली है। हालांकि जो है थाईलैंड की टीम भी जो है अच्छी है। यहाँ पर मेरी जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो स्कॉटलैंड की टीम रहने वाली है। मैं ग्रैंड लीग की अपनी अगर टीम बनाऊंगा तो इसके स्कॉटलैंड वुमेन्स को जो है फेवरेट करके अपनी ग्रैंड लीग की जो है टीम क्रिएट करूंगा। प्लेयर के स्टैट्स की बात करते हैं। एक एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने के लिए मिलेगा। एस टुपोच बॉलिंग कर रही हैं किसी किसी मैच में और जो है विकेट्स भी लेके जा रही हैं, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। बाकी हेड टू हेड में तीन मैचेस के लिए हैं, सिर्फ नौ रन किया है तो रिकॉर्ड काफ़ी पुअर है। हेड टू हेड में जो है तीन मैचेस में दो विकेट निकाले हुए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है कि बॉल अगर कर दे तो भाई ट्रम्प कार्ड की प्लेयर बन जाएगी। और वेन्यू पर भी देख सकते हो छः मैचेस खेले हैं तो वेन्यू पर भी खेलने का अच्छा रिकॉर्ड है, अट्ठारह की एवरेज से स्कोर है। टी ट्वेंटी कैरियर में देखोगे तो भाई छाछठ मैचेस में पचास विकेट यानी कि बॉलिंग करती हैं, जनरली आपको बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगी, विकेट्स लेती हुई दिखाई देंगी। एन चंदम की बात करें तो रिसेंट फॉर्म देख सकते हो भाई काफ़ी ज़बरदस्त है इनका। हेड टू हेड में तीन मैचेस के लिए हैं, एटी फाइव रन किया है, बयालीस की एवरेज है, तो हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड काफ़ी इनका अच्छा है। एक एक प्लेयर का यहाँ पर आप जो है रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, सभी हर चीज़ें हमने यहाँ पर कवर करी है। अगर मैं गाइज एक एक चीज़ यहाँ पर अगर आपको मैं बताने लगा ना तो वीडियो मेरे भाई बहुत लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स हैं उनको मैं यहाँ पर आप जो है नोट डाउन कर लेना। यहाँ पर उनके हेड टू हेड के रिकॉर्ड, वेन्यू रिकॉर्ड और जो है टी ट्वेंटी कैरियर के स्टैट्स, रिसेंट फॉर्म, सभी चीज़ें जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती हैं। तो ये चीज़ आप जो है नोट डाउन कर लेना। स्कॉटलैंड की अगर हम बात करें, अलीसा लिस्टर कुछ खास ऑप्शन नहीं है, कैथरीन बॉयस बहुत बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन रिसेंट फॉर्म देख सकते हो भाई विकेटलेस रही हैं, लेकिन आपको बहुत अच्छा स्कोर करके दे सकती हैं, चौवन रन प्लस दो विकेट देख सकते हो, ऐसी परफॉर्मेंस जो ये करके देती हैं, टीम की कैप्टन है, डेफिनेटली ये जो है आप तीन चार टीम में इनको सीबीसी जरूर से ट्राई करना। सारा बॉयज़ भी जो है कमाल की प्लेयर हैं, लास्ट मैच 53 not out करके आ रही हैं, हेड टू हेड में चौंतीस का एवरेज है। वेन्यू पे अगर आप देखोगे तो दो मैचेस खेली हैं, छियालीस रन किया हुआ है, तो वेन्यू पर भी रिकॉर्ड अच्छा है, बैट से जो है अच्छा आपको परफॉर्म करती हुई जो है ये प्लेयर आपको दिखाई देंगी। इसके बाद अगर हम अगर हम बात करें तो यहाँ पर इनके जो है बॉलर्स हैं, बॉलर्स को आप देख लो, बॉलर्स भी अगर आप देखोगे तो रिसेंट फॉर्म जो है उतना अच्छा यहाँ पर जो है नहीं है, ये देख सकते हो।
टॉपिक्स की बात करते हैं। टॉपिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर, और ये सारी जो है आप यहाँ पर नोट डाउन कर लेना वीडियो को पॉज करके। टॉपिक्स की बात करते हैं। टॉपिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी। और यहाँ पे Kathryn Bryce number one option आपकी हर एक टीम में मैक्सिमम टीम्स में होने चाहिए। उसके बाद नात्या बूता चाम भी होनी चाहिए, एंड चंदम को अपनी टीम में लेके जाना, सारा ब्राइस को लेके जाना। यहाँ पे जो है टी पुटवोंग को अपनी टीम में रख सकते हो, और ओनिचा को अपनी टीम में आप रख सकते हो, प्री चटर्जी को जो है आप अपनी टीम में रख सकते हो। इनको इग्नोर ही करना मोस्टली टीम्स में, बाकी स्मॉल लीग की टीम में जो है इनको लेके जा सकते हो। कैथरीन फ्रेजर को जो है जरूर से अपनी टीम में रखना। ये अच्छी अच्छी ऑप्शंस है स्मॉल लीग के लिए। बाकी स्मॉल लीग में अगर आप सीबीसी जा रहे हो, कैथरीन ब्राइस, बूटा चाम एंड जो है चंतम और सारा ब्राइस, ये चार आपको ऑप्शन मिल रही है। स्मॉल लीग में लोग इन्हीं को सीबीसी करके लेके आ रहे हैं। हम किसको करने वाले हैं वो वीडियो में आपको आगे जो है पता चलेगा। ग्रैंड लीग में जा रहे हो तो पुटवोंग को जो है ट्राई करना, यहाँ पर जो है ओनिचा को ट्राई कर सकते हो, चटर्जी और जो है कैथरीन फ्रेजर, ये चार जो है डिफरेंशियल जो है सीबीसी की ऑप्शन रहेंगी ग्रैंड लीग की टीम में। तो ग्रैंड लीग की टीम में इन प्लेयर्स को जो है आप सीबीसी कर सकते हो। और टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना क्योंकि फाइनल अपडेट्स वगैरह वहीं पर आपको देखने के लिए मिलेगी। और इलेवन चैलेंजर एप्लीकेशन जो है जरूर से डाउनलोड कर लेना। अब यहाँ पर बात करते हैं अपने ड्रीम इलेवन की टीम की और इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूँ तो गाइज मैच काफ़ी अच्छा है, आप अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट यहाँ पर देख सकते हो। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करते हैं। मैं यहाँ पर सारा ब्राइस को अपनी टीम में लेके जाऊंगा डायरेक्टली जो है, एंड चंतम हमारी टीम में आएंगी, चवई को भी मैंने अपनी टीम में लिया है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर मुझे कुछ उतनी खास अच्छी ऑप्शन नहीं लग रही है, तो अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर अगर आप जो है अदर एप्लीकेशन पे खेल रहे हो तो पी चटर्जी को जो है अपनी टीम में लेके जा सकते हो। कैथरीन ब्राइस हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगी, मैंने बूटा चाम को लिया है, पी माया को अभी के लिए ड्रॉप किया है, एस टिपोच को अपनी टीम में लिया है, सी सुतिरंग को अपनी टीम में लिया है और ए मकसूद को लिया है। जनरली ये भी आपको जो है तीन ओवर, दो से तीन ओवर ही करती दिखाई देंगी, उतनी कुछ रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पर सिलेक्शन को देखकर मैं जो है अपनी टीम में इनको ले रहा हूँ। और यहाँ पर जो है कैम चोम्पू को अपनी टीम में ले रहा हूँ, इनको जो है ले, अपनी टीम में लेके चल रहे हैं। आर स्लेटर हमारी टीम में आएंगी। साथ ही साथ अगर आप देखोगे ना तो टी पुट वोंग आपको ऑप्शन मिलती है और यहाँ पर जो है इन्हीं को अपनी टीम में जो है लेके चलते हैं। एस हगो भी जो है खेल सकती हैं तो उनको ध्यान रखेगा। कैथरीन ब्राइस मेरी जो है कैप्टन रहने वाली हैं और बूटा जाम जो है मेरी यहाँ पर वाइस कैप्टन रहने वाली हैं। तो ये हमारी टीम यहाँ पर जो है अभी डेमो टीम बन के रेडी हुई है। गाइज फाइनल टीम्स मुझे थोड़ी सी और टाइम दीजिए, इस रिसर्च करके मैं डेफिनेटली लेके आऊँगा और जो है मैं फाइनल टीम आपके साथ में शेयर करूंगा टेलीग्राम के चैनल पे। सात चार का कॉम्बिनेशन बनाया है, थाईलैंड वुमेन्स के सात प्लेयर लिए हैं, चार प्लेयर मैंने स्कॉटलैंड वुमेन्स के लिए हैं। क्यों लिए हैं? क्योंकि आपको भी पता है रिसेंट फॉर्म जो है थाईलैंड वुमेन्स का काफ़ी अच्छा है, इसीलिए मैंने आपको बताया था कि जो है इनकी आईसीसी रैंकिंग में थाईलैंड वुमेन्स अभी ग्यारह नंबर पे है, चौदह नंबर पे जो है स्कॉटलैंड वुमेन्स है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है थाईलैंड वुमेन्स का, तो मैंने इनको जो है फेवरेट करके यहाँ पे टीम बनाई है। बाकी ग्रैंड लीग की टीम अगर मैं बनाऊंगा तो स्कॉटलैंड वुमेन्स को जो है फेवरेट करके ग्रैंड लीग की टीम बनाऊंगा। I hope ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को यार लाइक कर देना, चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहो, सपोर्ट करते रहो। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।